वीडियो हम बात करेंगे alchemy pay के ach coin के प्राइस मूवमेंट के बारे में, अपडेटेड लेवल्स और आने वाले दिनों आपके लिए टारगेट्स क्या रहेंगे। करंटली कॉइन 0.044 से ऊपर ट्रेड कर रहा है। रिसेंट जो ब्रेकआउट हुआ था इसमें इस कॉइन ने 0.049 वाला एरिया ट्राई किया, उसके बाद से थोड़ा करेक्शन देखने को मिल रहा है और उस करेक्शन के बाद कल से वापस मूवमेंट हमें देखने को मिला और कल से अभी तक ऑलमोस्ट इसके प्राइस में 20% का मूवमेंट है और अपना जो बॉटम है उस लेवल से अभी तक इस कॉइन ने 600% से ज़्यादा की रिकवरी की है। रिसेंटली टू डे एगो हमने इस कॉइन से रिलेटेड वीडियो शेयर किया था जब एक अच्छा ब्रेकआउट इसकी प्राइस में देखने को मिला था। वहाँ पर हमने आपको टारगेट बताए थे कि कहाँ तक प्राइस जा सकती है और जो भी आपका पर्सपेक्टिव है उस बेसिस पर आपको कहाँ कहाँ पर सेल करना है। तो ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव वालों के दोनों टारगेट्स अचीव हुए थे, वो एरिया पर आपने सेल किया होगा अगर आपने वो वीडियो देखा होगा तो। शॉर्ट टर्म का जो टारगेट है उसका मैंने बताया था कि अगर उस दिन ट्राई नहीं करता है तो आने वाले दिनों में ट्राई कर लेगा। तो उससे रिलेटेड भी हम यहाँ पर बात करेंगे और क्या न्यूज़ थी अगर आपको नहीं पता तो उसके बारे में बात करेंगे और अभी प्राइस कहाँ तक जा सकती है, बाय किया है अगर आपने नीचे वाले लेवल पर तो कहाँ पर सेल आउट करना है, नहीं किया है तो किन लेवल्स पर बाय कर सकते हैं, चांसेस कहाँ पर अच्छे लेवल रहेंगे जहाँ पर आप बाय कर सकते हैं, सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। उससे पहले जो नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं जिनको ज़्यादा नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है उनके लिए हमने प्रीमियम सर्विस स्टार्ट की है ताकि वहाँ पर उनको proper guidance, proper strategy share की जा सके। चैट एक्सेस रहेगा, क्रिप्टो क्वेरीज रिजॉल्व की जाएगी, सिग्नल शेयर किए जाएंगे। तो जो भी क्रिप्टो जर्नी स्टार्टिंग से ही प्रॉफिटेबल बनाना चाहते हैं और क्रिप्टो में अपना पैसा लूज नहीं करना चाहते हैं वो इंस्टा पर डीएम करके ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टा के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। दूसरा जो हमने प्रीवियसली वीडियो शेयर किया था उसकी लिंक भी मैं यहाँ पर कमेंट में पिन कर दूंगा। दूसरा अगर आप चैनल पर जाकर देखोगे तो 2-3 वीडियो के नीचे आपको मिल जाएगा, तो उस वीडियो को भी आप वो ज़रूर करें ताकि आप अगर नए हो तो, पुराने ने तो देखा होगा, अगर नए फर्स्ट टाइम हमारे वीडियो को देख रहे हैं उसको देखने से ये पता चलेगा कि हमारी जो एक्यूरेसी है वो कितनी है, ये आप खुद मेज़र कर सकते हैं। हमने वहाँ पर आपको बताया था कि जिन लोगों ने भी ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव से एंट्री ली है, देखिए ब्रेकआउट किसी भी कॉइन में होता है एक लेवल तक होता है, चाहे वो न्यूज़ की वजह से हो या बाइंग की वजह से हो, आ, किसी भी वजह से, या फिर नई अपडेट निकल के आई हो, लिस्टिंग हो, जो भी हो, तो जो भी लेवल्स रहते हैं वो हम आपको शेयर करते हैं। तो यहाँ पर 495 तक प्राइस चली गई थी और ये कॉइन जब हमने वीडियो बना रहे थे हम तो 43 पर ट्रेड कर रहा था। हमने आपको दो टारगेट बताए थे, ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव यानी कि जो क्विक प्रॉफिट अर्न करने के पर्सपेक्टिव से एंट्री लेते हैं कि जिन्होंने बाय किया, किस लेवल पर बाय किया वो इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन बाय किया और उनको अच्छा प्रॉफिट हो रहा हो 40%, 50%, 30%, 100% तक का भी मान सकते हैं। और उनके टारगेट्स जो है वो मेरे हिसाब से ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव के 40% तक के आपको रखना चाहिए, लेकिन किसी कॉइन में अगर अच्छा ब्रेकआउट हो जाता है तो 100% तक भी आपको प्रॉफिट देकर चला जाता है।
तो वो वीडियो हमने आपको उस वीडियो में बताया था 0.045 वाला लेवल फर्स्ट टारगेट बताया था, जहां पर आपको 70% पार्ट सेल आउट करके एग्जिट होना था। उसके बाद कुछ पार्ट आपको बचाना था, यानी कि 30%, जिसके लिए हम जो कि रिस्की एरिया हम कवर करते हैं, जिसमें आपका प्रॉफिट परसेंटेज बढ़ जाता है, उसके चांसेस 90% रहते हैं, 10% नहीं रहते हैं उस दिन के लिए। आने वाले दिनों में चली जाएगी प्राइस, उस दिन के चांसेस कम रहते हैं। लेकिन उस दिन इसने 49 वाला एरिया ट्राई कर लिया। एग्जैक्टली 45 और 48 आप देख सकते हैं, एग्जैक्टली दोनों एरिया ट्राई करके प्राइस नीचे चली गई। फिर करेक्शन देखने को मिला, वो प्राइस ने 36 तक का करेक्शन लिया था, जो कि बहुत नॉर्मल करेक्शन है, इतना करेक्शन होता है। और मैंने बताया था कि 30 से ऊपर वाली जिन लोगों की भी बाइंग है उनको तो किसी भी कंडीशन में सेल करना है, और उससे नीचे वाली बाइंग है उनके लिए सेफ एरिया रहेगा। आप चाहें तो और भी वेट कर सकते हैं, नहीं है कि हमें और ऊपर वाले लेवल पर सेल करना है, क्योंकि 30 से नीचे प्राइस जाने के चांसेस बहुत कम है, तो 30 तक भी प्राइस नहीं गई। अब शॉर्ट टर्म के हमने टारगेट बताए थे 0.055 वाले लेवल, तो 55 वाला लेवल शॉर्ट टर्म का मतलब है कि आप 5 दिन, 10 दिन, 15 दिन यानी मैक्स में मैक्सिमम वन मंथ भी आप होल्ड कर सकते हैं। तो आपकी रिसेंट की अगर बाइंग है कि आपने 20 पर बाई किया है, 15 पर बाई किया है, या फिर यहाँ पर बाई किया 25 के राउंड में, इजीली आपको 2-3 दिन बाइंग करे हुआ है, आप 8 दिन 10 दिन भी वेट कर सकते हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता कि इतना भी वेट कराएगा ये कॉइन। तो आपको ऊपर वाले लेवल पर सेल करना है तो आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ सकता है। ये चीज़ें मैं एग्जैक्टली पूरी चीज़ें आपको वीडियो में क्लियर कर देता हूँ। जब भी आप वीडियो देखें, वीडियो को पूरा देखें, एंड तक देखें। बहुत सारे लोगों के कमेंट्स इस टाइप के आते हैं, जो चीज़ें मैंने आपको क्लियरली वीडियो में बता दी है, फिर भी उसी टाइप के कमेंट आते हैं। इसका मतलब ये है कि आपने वीडियो को पूरा नहीं देखा। जब तक आप पूरा वीडियो नहीं देखेंगे बहुत सारी चीज़ें छूट जाती है। टेक्निकल चीज़ें सिर्फ 25% रहती मार्केट में काम करती है, बाकी आपकी जो माइंड स्ट्रेटजी है, प्रॉपर आप क्या क्या आपका रिस्क मैनेजमेंट है, मनी मैनेजमेंट क्या है, क्या स्ट्रेटजी आप फॉलो कर रहे हैं, टेक्निकल चीज़ें, ये सब मिलाकर जो है मार्केट चलता है। आप उसमें ट्रेड अच्छा ट्रेड कर पाते हैं, अच्छा प्रॉफिट जनरेट कर पाते हैं। ऐसा नहीं कि आपने बाई किया सेल कर दिया, आज बाई किया थोड़ी देर बाद सेल कर दिया, फिर बाई किया, ट्रेड लेते ही जा रहे हैं, आपको अगर लॉस हो रहा है तो, तो भी आप ट्रेड ले रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो इम्पोर्टेंट फैक्टर है कि कितने ट्रेड आपको दिन के लेने हैं, या फिर जो भी पर्सपेक्टिव है उसको पहले से सेट करना है, गोल सेट करना है कि कितना प्रॉफिट लेकर एग्जिट हो जाना है। उसके बाद चाहे वो कॉइन कितना ही ऊपर चला जाए वो अलग चीज़ें हैं, डंप होने के चांसेस भी उतने ही रहते हैं जितने की बढ़ने के, 50-50 का रेशो रहता है, ये आपको याद रखना है। ऐसा नहीं कि आपने आ, किसी कॉइन में प्रॉफिट बुक कर लिया और फिर वो कॉइन ऊपर चला गया, आप सोच रहे कि नहीं ये कॉइन तो ऊपर जा रहा, मुझे बाई सेल नहीं करना था। अब दूसरे कॉइन में किसी कॉइन में आपने सेल नहीं किया जिस पर जहाँ पर आप सेल करना चाहते थे लेकिन सेल नहीं किया, वो प्राइस वहीं से डंप होना स्टार्ट हो गई। फिर तो दोनों फैक्टर काम करते हैं यहाँ पर। अभी अगर करेंटली की बात करें तो वो वीडियो आपने नहीं देखा, कोई बात नहीं है, आपकी बाइंग वही मैं आपको बता रहा हूँ थ्री ज़ीरो से नीचे की है, टू फाइव की है और होल्ड किया हुआ है, तो सेम टू सेम अभी भी वही चीज़ें वापस से ये कॉइन में देखने को मिल सकती है। हालांकि प्राइस अभी जो है वो उसने फोर सेवन वाला एरिया, एरिया ट्राई किया था, उसके बाद स्टेबिलिटी है, फोर थ्री फोर ज़ीरो तक भी प्राइस जाती है, तो ये स्टेबिलिटी एरिया है। तो यहाँ से वापस चांसेस है कि फोर फाइव से लेके फोर एट को ये कॉइन वापस आज ट्राई कर सकता है। और अच्छा मूवमेंट अगर होता है, जैसे बीटीसी की अगर बात करें तो नाइट, नाइट के टाइम में हमने ट्वेंटी थ्री सिक्स हंड्रेड वाला एरिया देखा था और अभी वापस ट्वेंटी फोर फाइव हंड्रेड से ऊपर ट्रेड कर रहा है। तो वापस उसी को फॉलो अप करते हुए इस कॉइन में भी देखो, न्यूज़ की अगर बात करें तो इसने गूगल पे एड किया था क्रिप्टो परचेसेस के लिए, फिएट क्रिप्टो फिएट करेंसी से आप डायरेक्टली क्रिप्टो परचेस कर सकते थे और उस न्यूज़ की वजह से ब्रेकआउट देखने को मिला और उसका इम्पैक्ट थोड़ा बहुत अभी भी है, एक दो दिन और देखने को मिलेगा। तो अभी एक दो दिन में ये, ये कॉइन फाइव से ऊपर वाले लेवल को भी ट्राई कर सकता है। तो उसमें आपको जो ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव वाले हैं वो फोर फाइव और फोर एट पर सेम सेवेंटी थर्टी के रेशो में सेल करेंगे और शॉर्ट टर्म वाले जो हैं वो फाइव फाइव पर सेल करेंगे जिनकी बाइंग पहले की है, रिसेंट की बाइंग है, थ्री फाइव से ऊपर वाले लेवल की बाइंग है, तो आपके लिए थोड़ा सा रिस्क बड़ा है। आपका एरिया नीचे वाले लेवल पर अगर करेक्शन होता है तो वहाँ तक जा सकती है प्राइस। आपको अगर आपका लॉन्ग टर्म का जैसे शॉर्ट टर्म का आपका पर्सपेक्टिव है तो आपको फाइव टू फाइव थ्री के अराउंड सेल कर देना है और ट्रेडिंग है तो वो सेम टारगेट आपके लिए रहेगा। और लॉन्ग टर्म की अगर आपकी होल्डिंग है और पहले की बाइंग है तो आने वाले दिनों में जब आपको थ्री हंड्रेड फोर हंड्रेड परसेंट का प्रॉफिट देखने को मिलता है तो कुछ पार्ट आपको सेल करना है। बात कर लेते हैं बाइंग की कि किस एरिया पर आपके लिए बाय करना ठीक रहेगा, किस लेवल पर आपको बाय करना है। तो देखिए अभी एक अच्छा ब्रेकआउट इस कॉइन में हुआ है, ये डेली का चार्ट ओपन है और अपने बॉटम से इस कॉइन ने सिक्स हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा की रिकवरी की है और रिसेंट वाले एरिया से भी अगर बात करें तो टू हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा की रिकवरी है। तो अभी आपको वेट करना है, प्राइस अगर यहाँ पर स्टेबल, स्टेबल होती है थ्री फाइव थ्री फोर या थ्री सिक्स थ्री एट के अराउंड में तो आपको वहाँ पर थ्री फाइव थ्री फोर के अराउंड में बाइक कर लेना है। वहाँ पर अगर स्टेबल होती है तो यानी कि एक आध कैंडल में प्राइस नीचे थ्री फाइव को ट्राई करती है, फिर थोड़ा सा पंप है थ्री एट फोर जीरो पर स्टेबल है, फिर एक आध कैंडल में तो थ्री फोर थ्री फाइव आपकी बाइंग हो सकती है। और अच्छा करेक्शन होता है थ्री फाइव से नीचे स्टेबल है तो फिर आपको थ्री जीरो थ्री टू के अराउंड में बाई कर लेना है। बाकी अगर अच्छा लेवल रहेगा तो मैं आपको एंट्री पॉइंट प्रॉपर वे में शेयर कर दूंगा। बाकी यहाँ पर बाय और सेल खुद के रिस्क खुद के रिसर्च के हिसाब से करें।
और जो नए इन्वेस्टर ट्रेडर है वो हमारी प्रीमियम मेंबरशिप में ज़रूर इनरोल करें ताकि आप क्रिप्टो लॉसेस से बच पाएँ, ओवर ट्रेडिंग को मैनेज कर पाएँ। सिग्नल वहाँ पर शेयर किए जाएंगे, चैट एक्सेस रहेगा और भी बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। तो जो भी इंटरेस्टेड है वो इंस्टा पर डीएम करके ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टा के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। वीडियो अच्छा लगा लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.